नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। 22 जनवरी 2024 भारत के इतिहास का सबसे अहम दिन होने जा रहा है। वो दिन जब करोड़ों हिंदुओं का सपना आखिरकार साकार होगा। अयोध्या में लंबे इंतजार के बाद भव्य श्री राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी, रामलला विराजमान होंगे। जितना भव्य ये मंदिर होगा, अब उससे ज्यादा भव्य Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा भी होगी। जी हाँ, तैयारियां जोरों शोरों पर अयोध्या में चल रही हैं और इसको लेकर हर रोज बड़ी खबर सामने आ रही है। 22 जनवरी के इस ऐतिहासिक दिन को अब और ज्यादा खास बनाने के लिए देश भर की मशहूर हस्तियों को निमंत्रण भेजा गया है। इस प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने के लिए न्योता जो है वो लगातार भेजा जा रहा है, जिसमें अब बड़ा नाम सामने आया है वो ये कि क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर और साथ ही Virat Kohli को रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के इस मौके पर शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। ये बड़ी खबर सामने आई है कि उन दोनों क्रिकेटर को भी निमंत्रण भेजा गया है। अब इन दोनों को जो न्योता भेजा गया है, देखना होगा कि क्या Virat Kohli खासतौर पर रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर पहुंचते हैं अयोध्या या फिर नहीं, क्योंकि जाहिर तौर पर क्रिकेट का जो उनका अपना शेड्यूल है वो भी है। तो ऐसे में सबकी निगाहें अब इस बात पर टिकी हुई हैं कि 22 जनवरी को क्या Virat Kohli अयोध्या जाएंगे, जब रामलला वहां पर विराजमान होंगे भव्य मंदिर में। तो इस पर कहीं ना कहीं सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जाने माने उद्योगपति गौतम अडानी, मुकेश अंबानी और रतन टाटा के साथ साथ कई बड़े जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो आने की उम्मीद है। साथ ही एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के कई कलाकारों को भी और साथ ही कई वरिष्ठ पत्रकारों को भी न्योता भेजा गया है। सेना के पूर्व अधिकारियों के साथ साथ रिटायर्ड सिविल सर्वेंट्स, वकील और पद्म पुरस्कारों से सम्मानित हस्तियों को भी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के इस खास मौके के लिए आमंत्रित किया गया है। मैं आपको ये बड़ी जानकारी दे दूं कि लगभग 2000 VVIP दिग्गज जो है वो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के इस मौके पर शामिल होने जा रहे हैं। साथ ही देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi को श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट की ओर से पहले ही निमंत्रण भेजा जा चुका है और उसको लेकर काफी ज्यादा सियासत जो थी वो विपक्ष की ओर से की गई, लेकिन वहीं आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत से लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ भी रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर अयोध्या में मौजूद रहेंगे। इस खास और ऐतिहासिक पल के वो भी गवाह बनेंगे। तो कहीं ना कहीं ये भारत के लिए एक बहुत बड़ा और ऐतिहासिक दिन होने जा रहा है।
22 जनवरी वो तारीख होगी जब लंबे इंतजार के बाद, लंबे संघर्ष के बाद कहीं ना कहीं हिंदुओं का ये सपना जो है वो साकार होगा और भव्य Ram Mandir में रामलला विराजमान होंगे। तैयारियां कितनी जोरों शोरों पर चल रही हैं, ये अयोध्या से आई तस्वीरें हर रोज कहीं ना कहीं इस बात की गवाही दे रही हैं। फिर चाहे वो पूरी अयोध्या नगरी को फूलों से सजाना हो, फिर चाहे वो मूर्तिकार जिस तरीके से दिन रात मेहनत करके वहां पर भव्य Ram Mandir का काम पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और लगभग एक हफ्ते के भीतर ये पूरा भव्य Ram Mandir का काम पूरा हो जाएगा। ये जानकारी जो श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के जो महासचिव हैं चंपत राय, उनकी तरफ से दी गई है। और उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि राम जन्मभूमि मंदिर में भगवान राम के 5 साल के बाल रूप की पत्थर की एक खड़ी प्रतिमा 4 फीट 3 इंच का निर्माण अयोध्या के 3 स्थानों में किया जा रहा है। 3 कारीगर इसे अलग-अलग पत्थरों से बना रहे हैं। ये प्रतिमा करीब 90% तैयार है, एक सप्ताह का फिनिशिंग का काम बाकी है और ये तमाम जानकारी उनकी तरफ से दी गई है। क्या कुछ जानकारी उन्होंने Ram Mandir को लेकर दी है, सुनिए।
भगवान राम के बाल रूप पांच वर्ष का बालक, बाल रूप की पत्थर की खड़ी प्रतिमा चार फीट तीन इंच, ये अयोध्या में तीन स्थानों पर बनाई जा रही है। तीन कारीगर तीन अलग-अलग पत्थरों में बना रहे हैं। भगवान जिस किसी के हाथ को स्वीकार कर ले। ये पत्थर की प्रतिमाएं लगभग तैयार है, नब्बे प्रतिशत तक तैयार है। एक सप्ताह का फिनिशिंग वर्क बाकी। प्राण प्रतिष्ठा के अवसर पर देश के कम से कम चार हजार संत निमंत्रित किए जा रहे हैं। सूचियां बन चुकी हैं। अनेकों को व्हाट्सएप पर, जो ईमेल देखते हैं उनको ईमेल पर, काफी बड़ी संख्या में बाई हैंड, और अभी तक लगभग बत्तीस सौ संतों को बाई पोस्ट सूचनाएं प्रेषित कर दी गई हैं।
तो जैसा कि मैंने बताया कि 2000 VVIP चेहरे जो हैं वो रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के मौके पर अयोध्या नगरी में मौजूद होंगे, इस भव्य कार्यक्रम का वो हिस्सा बनेंगे। इसके अलावा जो बड़ी जानकारी सामने आई है वो ये है कि दरअसल 1990 में जो Ram Mandir आंदोलन में जिन लोगों ने जान गंवाई, 50 कार सेवक, उनके परिवारों को भी इस खास मौके पर बुलाया गया है। इसके अलावा जो तमाम संत हैं, पुजारी हैं, देश भर के लगभग 6000 उनकी संख्या है, उन्हें भी आमंत्रित किया गया है। तो कुल मिलाकर 8000 लोगों को आमंत्रित किया गया है। ये विश्व हिंदू परिषद की ओर से बड़ी जानकारी दी गई है और उन्होंने ये भी बताया है कि समारोह से पहले के दिनों में आमंत्रित लोगों के साथ एक लिंक साझा किया जाएगा। एक बार जब वो लिंक का इस्तेमाल करके रजिस्ट्रेशन कर देंगे तो एक बार कोड उत्पन्न होगा जो उसके प्रवेश पास के रूप में काम करेगा। तो इस तरीके से जो एंट्री है वो कहीं ना कहीं इन VVIP और वीआईपी गेस्ट की जो है इस कार्यक्रम में होने जा रही है। तो तमाम जानकारी जो है विश्व हिंदू परिषद की ओर से दी गई है। और आपको मैं ये भी बता दूं कि आज वो दिन है जब इस विवादित ढांचे को ढहाया गया था। जी हां, 6 दिसंबर की आज तारीख है, उन्नीस सौ बानवे में ये विवादित ढांचे को ढा दिया गया था। पूरे देश से लोग यहां जुटे थे और कहीं ना कहीं इसको लेकर सुरक्षा भी अयोध्या नगरी की अगर बात की जाए तो काफी ज्यादा पुख्ता की गई है। चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात है क्योंकि 22 जनवरी की तारीख करीब है और जिस तरीके से वहां पर तैयारियां चल रही हैं, हर किसी की नजरें जो है वो फिलहाल अयोध्या नगरी पर टिकी हुई हैं। जब रामलला Ram Mandir में विराजमान होंगे और उसके बाद ये मंदिर जो है आम भक्तों के लिए खुल जाएगा। जाहिर तौर पर करोड़ों हिंदुओं को इस पल का इंतजार है और Ram Mandir के वो दर्शन करना चाहते हैं। तो ऐसे में तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है, लेकिन इन सब के बीच ये बहुत बड़ी खबर है कि तमाम उन लोगों का ख्याल रखा गया है जिन्होंने कहीं ना कहीं कोई ना कोई योगदान जो है वो Ram Mandir के निर्माण में दिया है या इस पूरे संघर्ष में कहीं ना कहीं वो साथ रहे हैं और उन तमाम लोगों को आमंत्रित किया गया है। लेकिन इसी के साथ ये बड़ी खबर है कि कई जानी मानी हस्तियां, जिसमें दो बड़े नाम हैं, वो नाम है सचिन तेंदुलकर और Virat Kohli का। हालांकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि Virat Kohli को लेकर खबर ये भी सामने आ रही है कि दरअसल Virat Kohli जो है वो भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट सीरीज जो है वो जनवरी के आखिर में होनी है। तो ऐसे में वो इस सीरीज के लिए आ, क्या टीम India के साथ तैयारियों में जुटेंगे या एक दिन का वो टाइम निकालेंगे और अयोध्या नगरी पहुंचेंगे, इस पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। हालांकि ये बड़ी खबर है कि तमाम VVIP गेस्ट जो हैं वो शामिल होंगे, जिसमें अमिताभ बच्चन से लेकर तमाम बॉलीवुड की हस्तियां, तमाम बड़े उद्योगपति और इसी के साथ साथ कई बड़े क्रिकेटर्स को भी इस आ, जो अयोध्या में Ram Mandir में रामलला विराजमान होंगे, इस खास मौके के लिए आमंत्रित किया गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें Comment बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।